हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में आप लोग साथ शेयर करूंगी इस प्यारे से लटकन का फुल cutting stitching हैंडमेड लटकन यहाँ पर हम तैयार करेंगे। तो इसको यहाँ पर मैंने तैयार किया है इस नेट में से। आपके पास कोई भी लेफ्ट ओवर नेट हो यानी कि बचा हुआ कपड़ा हो तो आप उसमें से ये लटकन बना सकते हो। तो यहाँ पर जो इसमें से फ्लावर हैं इनकी हम कटिंग कर लेंगे। देखिए सबसे पहले हम इस वाले फ्लावर की कटिंग कर लेंगे। इसको कट कर कर यहाँ पर नेट में से निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने कटिंग कर ली है। सेम इसी के जैसा एक और फ्लावर निकालेंगे और ये वाले जो फ्लावर हैं इनको भी यहाँ से हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सेम दोनों ही ये निकाल लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने ये हैंडमेड डोरी ली है। आप चाहे तो रेडीमेड डोरी भी ले सकते हैं, मार्केट में मिल जाती है। इसके बाद मैंने ये नेट का प्लेन वाला पार्ट को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब इसके ऊपर यहाँ पर देखिए डोरी को इस तरीके से रखेंगे और लेंगे अपना सिंपल सुई धागा। सुई धागे से इस पर हम डोरी को यहाँ पर छोटे छोटे टाके लगाते हुए अटैच कर लेंगे। ये देखिए अब इस फ्लावर के पीछे के साइड हम डोरी को रखेंगे और यहाँ पर सुई से टाके लगाते हुए इसको अटैच करेंगे। इसके बाद दूसरा फ्लावर लेंगे और इसके ऊपर बराबर डिज़ाइन को मिलाते हुए रखेंगे और यहाँ पर देखिए इस तरह बराबर डिज़ाइन को मिलाया। अब बाहर की साइड ये किनारे पर हम यहाँ पर इस तरीके से छोटे छोटे टाके लगाएंगे और इसके बाहर की साइड से मिलाते हुए दोनों को यहाँ पर ज्वाइन कर लेंगे। देखिए एक साथ अटैच कर लेना है, बिल्कुल बराबर मिलाएंगे और इसके बाहर की साइड देखिए इस तरीके से किनारे पर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। टाके बिल्कुल छोटे होने चाहिए जो नज़र भी ना आए और यहाँ पर दोनों जॉइंट हो जाए। तो यहाँ पर हम इसको इस तरीके से लगा लिया और इतना पार्ट यहाँ पर हमने ये खुला छोड़ दिया। अब जो हमने नेट के बारीक छोटे छोटे पीस कट किए थे इनको हम इसके अंदर डालेंगे। यहाँ से हमने इतना ये पार्ट खुला रखा है तो इसके अंदर ये नेट के छोटे छोटे पीस को इस तरीके से डालेंगे और जो हमारा फ्लावर है वो कुशन बनकर तैयार होगा। तो इस तरीके से फ्लावर कुशन यहाँ पर तैयार हो जाएगा हमारी tassels के लिए। तो देखिए यहाँ पर हम इन नेट के पीस को इसके अंदर की साइड डालेंगे। सभी को यहाँ पर मैं इस तरीके से डाल लूँगी और जैसे ही हमने इसके अंदर डाला अब यहाँ पर हम इस पर देखिए बराबर मिलाएंगे और इस पर भी यहाँ पर टाके लगाएंगे और जो खुला वाला हिस्सा था इसको भी टाके लगाकर इस तरीके से बंद कर लेंगे। यहाँ पर स्टिच कर लेंगे इसको। तो देखो इस तरीके से यहाँ पर धागे को पक्का करते हुए स्टिच करेंगे और यहाँ से अपने धागे को कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये कुशन बनकर तैयार है फ्लावर का और डोरी भी हमने अटैच कर ली है। इसके बाद ये जो ये वाले फ्लावर थे हमारी नेट पर तो इनको भी मैंने कट कर लिया। अब दोनों को बराबर डिज़ाइन मिलाएंगे, एक दूसरे के ऊपर इस तरह रखेंगे और ये मैंने सुई धागा लिया है। अब यहाँ से इसको भी देखिए बाहर की साइड यहाँ पर चारों तरफ इस पर हम सिलाई लगाएंगे फ्लावर पर और इनको एक जगह अटैच कर लेंगे। तो देखो इस पर हम सिलाई लगाएंगे इस तरीके से, दोनों फ्लावर्स एक जगह अटैच हो जाएंगे।
और बहुत ही प्यारा हमारा ये लटकन बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर धागे को पक्का कर लेंगे और अपने धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी के जैसे दो और फ्लावर हमें यहाँ पर तैयार करने हैं। देखिए दोनों तरफ़ से आपको एक जैसे नज़र आएँगे क्योंकि यहाँ पर हमने दोनों को दो फ्लावर लेकर नेट में से कट कर कर एक जगह अटैच कर लिया। अब ये वाले दो लेंगे, देखिए एक फ्लावर के यहाँ पर साइड से इस तरीके से निकालेंगे और दूसरे फ्लावर के यहाँ से सुई को निकालते हुए दोनों को एक जगह हमें ज्वाइंट करना है। अब यहाँ पर इनको पक्का कर लेंगे। दो तीन टाके यहाँ पर हम लगाएँगे। ये इस तरीके से एक जगह ज्वाइंट हो चुके हैं। अब इस पर मैं कुछ मोती अटैच करूँगी। इस पर लगाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने ये व्हाइट कलर के मोती लिए हैं। ये देखिए क्रिस्टल वाला व्हाइट कलर का मोती है यहाँ पर मेरे पास। इसको यहाँ पर हम इस पर यूज़ करेंगे। साथ ही ये मेरे पास लेस है। इस पर जो नीचे के साइड ये मोती है व्हाइट कलर की, इनको यहाँ से निकाल लेंगे और इनका भी यूज़ अपनी लेस पर करेंगे। यहाँ पर मेरे पास ये लेस बची हुई थी और साथ ही मैंने ये रेड कलर के मोती इस पर लिए हैं। तो इन तीन मोती से यहाँ पर अपनी टसल्स तैयार करेंगे। अब यहाँ पर एक व्हाइट कलर का मोती लेंगे, इसको यहाँ पर डालेंगे और जो हमारे तीसरा फ्लावर है इसके देखिए ऊपर एक साइड से सुई को निकालेंगे और यहाँ पर हम इनको अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने पहले दो अटैच किए, फिर एक मोती लिया। मोती को डालने के बाद अपना तीसरा फ्लावर लेकर यहाँ पर हमने इन तीनों को एक जगह ज्वाइंट कर लिया। देखिए इस तरीके से तीन फ्लावर एक साइड ज्वाइंट हो चुके हैं हमारे। अब यहाँ पर देखिए इस साइड से इनको मिलाएँगे और इस फ्लावर के यहाँ से साइड से अब इनको भी यहाँ पर दो तीन टाके लगाने हैं और इनको एक जगह ज्वाइंट करेंगे। इस साइड जिस तरीके से हमने किया है दूसरी साइड से भी बिल्कुल ऐसे ही मिलाते हुए यहाँ भी हम इनको स्टिच कर लेंगे। तो देखिए दोनों साइड से मैंने इस फ्लावर को इन पर अटैच कर लिए और तीनों फ्लावर एक जगह हमारे अच्छे से जॉइंट हो चुके हैं। अब हमने जो अपने कुशन तैयार किया था फ्लावर का, इस पर हम इनको अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अपने धागे को लेंगे, सुई धागे को, और इसको पक्का कर लेना है पहले। उसके बाद यहाँ पर हम एक लेंगे व्हाइट कलर का मोती, सुई में डालेंगे। इसके बाद लेंगे एक रेड कलर का और वापस से एक व्हाइट कलर का मोती, यानी कि इन तीन मोती को यहाँ पर लेंगे और अपनी सुई में इस तरीके से डालेंगे। इसके बाद जो हमने फ्लावर लिए हैं इनको यहाँ पर ज्वाइन किए थे, इसके ऊपर की साइड से इस तरीके से डालेंगे सुई को और वापस से मोती के अंदर निकालते हुए यहाँ पर हम इनको पक्का कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमने इन्हें ज्वाइन कर लिया। अब दूसरी साइड में यहाँ पर सुई को निकालेंगे, धागे को पक्का करेंगे और उसके बाद ऐसे ही तीन मोती डालेंगे, एक वाइट, रेड और फिर से वाइट। और देखिए यहाँ पर तीन मोती यहाँ पर हमने डाल ली है। इसके बाद फ्लावर में से सुई को निकालेंगे और इस तरह हम यहाँ पर मोती को और फ्लावर को अटैच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमने इन्हें अटैच कर लिया है। अब इसके देखिए नीचे जो हमारा फ्लावर है इसके नीचे सेंटर में, यहाँ सेंटर से हम सुई को निकालेंगे। धागे को यहाँ पर पक्का करने के बाद हम इसमें मोती डालेंगे। तो यहाँ पर तीन मोती लेंगे, एक वाइट, रेड और उसके बाद फिर से वाइट। और उसके बाद यहाँ पर जो हमने लेस वाला मोती लिया था इसको यहाँ पर डालेंगे और, और इसके आगे एक वाइट कलर का बहुत छोटा मोती है उसको भी यहाँ पर डाल डालेंगे और वापस से सुई को ऊपर की तरफ निकालेंगे इस तरह, ये देखिए, और धागे को पक्का करते हुए यहाँ पर हमारे ये मोती अटैच हो जाएंगे। जिस तरीके से हमने इसको अटैच किया है ऐसे ही दोनों साइड यहाँ पर हम मोती अटैच कर लेंगे। तो देखिए ये मोती अटैच कर लिए और कितनी खूबसूरत हमारी ये लटकन बनकर तैयार हुई है। तो आप भी अपने fabric में से इस तरीके से लटकन बनाकर तैयार कर सकते हो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आप भी इस तरह leftover fabric में से अपने Designer latkan बनाकर तैयार करें। आज के लिए बस इतना ही। न्यू वीडियो में फिर मिलूंगी कुछ न्यू डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching.